नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। मित्रों, ज्योतिष के संघ में हमारे दर्शक हैं सीमा जी, जो कि गौतम बुद्ध नगर से हैं। सीमा जी, आप वीडियो देख रहे होंगे और आपके प्रश्न आपकी बहन के लिए हैं और उनके जॉब के लिए हैं। तो सबसे पहले सीमा जी आपको बताना चाहेंगे, अगर आपने जो डेट ऑफ बर्थ हमें भेजी हुई है वो एक्चुअल है, हंड्रेड परसेंट सही है, तो जो गणनाएँ हुई हैं वो शत प्रतिशत सही होंगी और वो मैं आपके बारे वो मैं उसके लिए बता रहा हूँ। तो सबसे पहले सीमा जी, आप अपनी बहन को थोड़ा सा कुछ उपाय बताइएगा, कुछ पूजा बताइएगा, छोटी-छोटी जो बताएंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि बहन आपकी बहुत ज़िद्दी है, बहुत गुस्सा करती है, तो उनका ज़िद और गुस्सा, क्योंकि अभी बड़े हो रहे हैं आप लोग, तो ऐसा तो है नहीं कि अभी बच्चे हैं गुस्सा करेंगे जिद करेंगे, बड़े हैं, समझदार होइए, समझाइए, आप उनको समझाइए समझाइए, अपना ज़िद छोड़ें, गुस्सा छोड़ें। और उसके साथ साथ विष्णु भगवान या शिव भगवान की सच्चे मन से आराधना पूरी लाइफ करना है और पूरी तरह से शाकाहार रहना है। आपके घर के नज़दीक अगर विष्णु या शिव का मंदिर हो तो आप वहाँ लगातार जाइए, बहन से अपने बोल दीजिए, वो उनको सच्चे मन से वहाँ पूजा करें प्रतिदिन, शिव या विष्णु दो में से कोई। उसके साथ साथ हो सके तो प्रतिदिन भगवान गणेश को दूर्वा चढ़ाएं, मतलब दूब। अगर प्रतिदिन नहीं हो सकता है, कोई असुविधा हो रही है, तो फिर प्रत्येक बुधवार को गणेश भगवान को दूर्वा अवश्य ही चढ़ाना है। ये सारी उपाय, ये सारे उपाय, सारी बातें आपकी बहन के लिए हैं सीमा जी, आप ये उन्हें बताइएगा या उन्हें दिखाइएगा। उसके साथ साथ आपके जो जॉब का सवाल है बहन के लिए, उनका अभी तो संयोग थोड़ा सा कम दिख रहा है, ये 2022-2024 में संयोग होगा। ये उपाय सारे सच्चे मन से करेंगे, पूरी श्रद्धा से करेंगे, तब 22-24 में उसका सहयोग होगा। उसके लिए आपको छोटे-छोटे कुछ दान करने हैं। आप शनिवार के दिन लोहे की कोई वस्तु या लोहा और उसके साथ आप लेना सरसों का तेल, ये चीज़ें आपको लेके प्रत्येक शनिवार 7 से 9 शनिवार लगातार आप उसमें यथाशक्ति दक्षिणा लगाइएगा। लोहे या लोहे से बनी कोई वस्तु, सरसों का तेल, ये दोनों चीज़ें लीजिएगा और यथाशक्ति दक्षिणा लगाइएगा। किसी निर्धन गरीब लाचार व्यक्ति को या किसी योग्य ब्राह्मण को आप यथाशक्ति दक्षिणा के साथ लगातार 7 से 9 शनिवार दान करिएगा। ये उपाय आप लगातार करिएगा। भगवान भोलेनाथ और विष्णु जी की सच्चे मन से आराधना करिएगा, गणेश जी को दुर्वा चढ़ाइएगा। इतने सारे उपाय अगर आप करेंगे तो आपके मनवांछित फलों की प्राप्ति होगी, आपके सारे संकट दूर होंगे। जो हमारे नए भी मित्र वीडियो देख रहे हैं उनसे अनुरोध रहेगा कि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे इस परिवार के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने इष्ट मित्रों संग शेयर भी करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।